थोड़ा साला परवाही और थोड़ा सा जल्दी बाजी कितना नुपसान कर सकता है आप इस वीडियो में देखिए कि क्या हालत होगे एक ट्रक का और कैसे बाल बाल बचा है ड्राइबर हलाकि डिवाइडर पर गाड़ी चाड़ शुकी है एक ट्रक और ये CG04PB 2900 नमबर है इ उदर साइड से मैं आपको बता दू कि उदर से गाड़ी आ रही थी उदर से जो इसको दबा दिया ज्राइबर बता रहा था कि वो गाड़ी पूरा बाएं से दबा दिया यह था हिने बचने के चक्कर में डिवाइडर पर चड़ाया है अलाकि कोई दिवाइडर नहीं था और इसका बहुत लाखो का नुकसान हो गया इस ट्रक का मैं आपको दिखा दे रहा हूं कितना का इसका नुकसान हुआ है अलाकि वो तो भाग गया दवा करके लेकिन इस वेचारा का बहुत ही ज्यादा नुकसान हुआ है टायर भी फट गया है और यह सुबा से फंसा भी तो इसका करीब करीब कुछ और भी डायमेज हुआ होगा जाली का घाली का तो लाखों का एक तरह से कहें तो कम से कम एक लाग का इसका खर्चा हो गया और नुक्सान हो गया तो कोई भी ड्राइबर अगर गाड़ी चला रहा है तो प्लीज आप लोग फड़ा सा उधानी से चलाएए तो ऐसा घटना किसी को आप फुद ना अपने साथ किजिए ना किसी को होने दीजिए थोड़ा सा एक ड्राइबर के गलती से बचा रहा है बाल बाल बचा है अभी गलीमत है कि यहां आके रुख गई है गाड़ी अगर यह टॉप जाती और उधर उस साइड जो चली जाती तो उधर से सानासन गाड़ी आती है कंटीनिव गाड़ी आती है तो आजसा हो सकता है लेकिन अभी गलीमत है कुछ हुआ नहीं है तो आप लोग प्लीज ऐसे घटना पर आपका क्या रहा है आप कमेंट करके बताएगा और मेरा आपसे प्रस्नार रिक्वेश्ट है कि अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये होंगे तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा ताकि ऐसा ऐसा वीडियो आप तक पहुंच सकें देख सकते हैं काफी नुकसान हुआ है बाई का और काफी नुकसान होने से बचा है क्योंकि अगर उस साइड गाड़ी जाता तो बहुत बड़ा अधसा हो सकता था इसलिए अभी गलीमत भी है कि बचा हुआ है ड डिवाइडर भी डैमेज हुआ है और एक टायर भी इसका सामने वाला फट गया है मतलब करीब करीब लाखो का नुकसान हुआ है इस गाड़ी में देख सकते हैं और अभी भी ड्राइबर गया है क्रेल लाने क्रेल लेके आता है तो उठाता है तो मैं आपको दिखाऊंगा आप लोग प्लीज चैनल को सस्क्राइब कर लीजिए ताकि देख सकते हैं रेलवे रोड भी है और हाइवे भी है नदिक में हाइवे और रेलवे रोड है अगर उस साइड जाता गाड़ी तो बहुत बड़ा हाध्ता हो सकता है अभी कलीमत है कि गाड़ी बचा हुआ है ड् वीडियो पर लाइक जरूपी जेगा नमस्कार दाने बात